हेलो दोस्तों, kumum angel vlog में आप सभी का स्वागत है। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। और यहाँ पे देखिए बाबू है। हेलो बोलो।
Hello.
Good morning.
Good morning.
आप सब कैसे हैं? पागल है। और मेरा देखिए बेड यहाँ पे है। अभी हम लोग चाय पी लिए हैं, बाबू अभी चाय पी रहा है। और ये देखिए काजल लगा दिया है। अभी हमारे यहाँ का मौसम बहुत ख़राब हुआ है। मैं अभी आप लोगों को दिखा रही हूँ। इतना ज़्यादा कोहरा छाया हुआ है ना, क्या बताऊँ मैं, अभी दिखा।
सुबह सुबह देखिए हमारे यहाँ कितना ज़्यादा कोहरा छाया हुआ है। इतना ज़्यादा कोहरा छाया हुआ था कि नज़दीक कहीं लोग दिखाई नहीं दे रहे थे। और हमारे यहाँ ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। आगे आप लोग ब्लॉग में बने रहिए, फिर आप लोग को क्या क्या दिख
मुझे यहाँ पे देखिए ठंडा लग रहा है तो मैं साल यहाँ पे ओढ़ करके बैठी हूँ, चाय पी ली हूँ, बाबू भी पी लिया है। और खाना में क्या बन रहा है अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। मेरी सिस्टर वहाँ पे बना रही है खाना में क्या क्या है। तो अभी सभी लोगों के लिए खाना निकलाएगा, फिर मैं आप लोगों को दिखाऊंगी, ठीक है।
बाबू यहाँ पे मेरा देखिए लूडो खेल रहा है, अकेले ही चारों गोटी लेकर के चलता है, बहुत ही अच्छे से खेल लेता है। उसके बाद से बाबू के पापा यहाँ पे मिठाई भेजे थे, जो कुछ दिवाली का मिठाई था वही भेजे हुए थे। बहुत सारा मिठाई था, लेकिन इसे यही वाला डब्बा बहुत ही अच्छा लग रहा था, तो इसी में से लेकर के खा रहा था और यही डब्बा लेकर के घूम रहा था, किसी को नहीं दे रहा था। और ये है एक मिठाई और ये है इतना सारा, बाकी सब लोग हम लोग खा लिए हैं, लेकिन ये सब इतना बच गया है तो मैं ऐसे ही रख दी हूँ। और ये एक छोटा सा मटर का नमकीन वाला है पैकेट, जो अभी हम लोग नहीं फाड़े हैं। और फिर मैं शाम के समय चल दी खेत में, थोड़ा सा आलू बोना था तो वहाँ पे घर के हमारे पास ही में है, तो वहाँ पे मैं चली गई। तो यहाँ पे देखिए मैं काट ली हूँ और फिर मैं चल दी खेत में। यहाँ पे बहुत सारा कुछ बोया गया है, मतलब आलू, धनिया और पता नहीं क्या क्या बोया गया है। तो मैं यहाँ पे घूम घूम के देख रही थी। और देखिए यहाँ हमारा खेत है छोटा सा, जो यहाँ पे, अ, सिर्फ जितना सब्जी होता है वो सब उगाया जाता है। और ये देखिए यहाँ पे मैं बो रही थी, पापा बताए थे कि इतने इतना दूरी पे बोना है, तो मैं यहाँ पे बो रही थी। और फिर साइड में पापा इधर माटी भी चढ़ा रहे थे और मैं यहाँ पे बैठ कर के बो रही थी। और कैसे बोया जाता है आप लोग ज़रूर कमेंट में बताइए। हमारे यहाँ तो ऐसे ही बोया जाता है। देखिए हमारे ये ससुर जी हैं, मतलब हमारे पापा जी हैं, जो यहाँ पे माटी चढ़ा रहे थे। और मैं इधर से बोए जा रही थी, जल्दी जल्दी बो रही थी मैं, और जल्दी जल्दी पापा चढ़ा भी रहे थे, क्योंकि बहुत सारा काम हमारे यहाँ रहता है। खेती हमारे यहाँ हमेशा होता है, सब कुछ बोया जाता है हमारे यहाँ। मतलब वो कुछ ही चीज़ ऐसा है जो ख़रीद कर आता है, नहीं तो हमारे यहाँ सब चीज़ घर पे ही उगाया जाता है। और फिर यहाँ पे मैं चली आई साग घोटने के लिए पालक सरसों। और उसके बाद से रात के समय बना हुआ था चिकन चावल रोटी। तो यहाँ पे बाबू बैठ कर के खा रहा था और मैं इधर साइड में बैठी हुई थी, क्योंकि बोल रहा था मम्मी मुझे अप-, आज अपने हाथ से खाना है, नहीं तो ये मैं खिलाती हूँ, नहीं तो मम्मी पापा खिलाते हैं इनको। लेकिन आज जिद कर रहा था मुझे अपने हाथ से खाना है। तो इधर साइड में मम्मी बैठ कर के खा रही थी और उधर मैं बैठी हुई थी, सान करके दे रही थी एक में तो खा रहा था। और फिर उसके सुबह का ये वीडियो है, उस दिन तो कंटिन्यू नहीं कर पाई। और इधर मेरी सिस्टर ये रात का बचा हुआ दूध था तो चाय बनाई थी मेरे लिए, पापा के लिए, मम्मी के लिए, बाबू के लिए निकाल दी थी। फिर ये दोपहर के समय चले गए खेत में, गोभी का खेत है ये हमारे यहाँ, देखिए कितना गोभी बोया गया है। ये हमारे पापा और मम्मी दोनों लोग बोए हुए हैं, कोई और नहीं बोया है। जैसे हम लोग समझते हैं कि ये सिर्फ बैठे रहते हैं, बैठते नहीं, नहीं है हमारे यहाँ। हमारे यहाँ सब चीज़ बोया जाता है और ख़ुद बोते हैं ये लोग, जाना या मज़दूर लोग नहीं काम करते हैं हमारे यहाँ। हमारे यहाँ खुद घर ही लोग मिल कर के अपना काम करते हैं। तो यहाँ पे देखिए बाबू कैसे घूम रहा है पूरे खेत में। और इधर अभी थोड़ा-थोड़ा बोया गया है, तो ये आलू और और यहाँ पे गए हुए थे पालक लाने के लिए, साग में मिलाकर बनाने के लिए। तो ये इन लोगों का मस्ती सूझ रहा था। तो कैसा मेरा वीडियो लगा ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ आप लोगों से नए ब्लॉग के साथ। बाय।